तो ये है एम्ब्रेन का 10,000 mAh का magsafe कंपैटिबल पावर बैंक, जिसको मैंने यहाँ पे फ्लिपकार्ट से दो हज़ार रुपये में बाय किया था। ये जो है मुझे काफ़ी बढ़िया समय पे मिल गया था। इसको जो है बुक करने के लिए आपको काफ़ी समय तक वेट करना पड़ेगा। फ्लिपकार्ट पे जल्दी से इसका स्टॉक जो है वो अवेलेबल नहीं रहता है। तो गाइस इसका लिंक जो है मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहाँ से जाकर आप चेक कर सकते हैं। अब जल्दी से शुरू कर लेते हैं यहाँ पे रिव्यू। यहाँ पे जो है मैं इसको करीबन पच्चीस तीस दिन से यूज़ कर रहा हूँ। सबसे पहले चीज़ के बारे में बात करना चाहूँगा वो है यहाँ पे प्लास्टिक की बिल्ड क्वालिटी और इसकी डिज़ाइन। यहाँ पे जो इसका प्लास्टिक यूज़ करा गया है वो अच्छी क्वालिटी का है, बट गाइस यहाँ पे दो हज़ार रुपये में थोड़ा सा और अच्छा क्वालिटी का प्लास्टिक मिलता तो मजा आ जाता। हालांकि दोस्तों मेरे पावर बैंक में अभी तक एक भी डीप स्क्रैचेस नहीं आए हुए, छोटे छोटे स्क्रैचेस आए हुए हैं बट डीप स्क्रैचेस अभी तक नहीं आए हुए हैं। काफ़ी बार जो है मैंने इसको हाथ से गिराया है। वहीं पे दोस्तों इसका जो डिज़ाइन है वो मुझे उतना कुछ खास पसंद नहीं आया। यहाँ पे आप देख सकते हैं नीचे की तरफ जो है ये टेक्सचर देखने को मिलता है, ये थोड़ा सा यहाँ पे जो है प्रीमियम लुक को खराब करता है इसके। वहीं पर मैं बात करूँ इसके डायमेंशंस के, तो गाइस ये जो पावर बैंक है ये हल्का सा यहाँ पे हाइट में, यहाँ पे जो है हाइट में हल्का सा बड़ा है अपने Apple के पावर बैंक से। अगर मैं आपको दिखाना चाहूँ तो ये है अपना आईफोन ट्वेल्व मिनी। तो अगर इसके पीछे आप इसको लगाते हैं तो गाइस यहाँ पे जो है ये वाला पावर बैंक हल्का सा नीचे से निकला हुआ रहता है, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं इतना सा पार्ट यहाँ पे निकला हुआ है। अगर ये Apple का पावर बैंक होता तो यहाँ पे जो है पूरे ट्वेल्व मिनी तक ही यहाँ पे आपका जो है कवर रहता। तो गाइज ये जो है थोड़ा सा बड़ा है आपके Apple के magsafe charger से। ओवरऑल डिजाइन जो है वो उतनी अच्छी तो नहीं है, बट गाइज यहाँ पे जो बिल्ड क्वालिटी है वो काफी ज्यादा बढ़िया दी गई है दो हजार रुपए के अकॉर्डिंग। अब कुछ जनरल स्पेसिफिकेशंस की बात करूँ तो गाइज ये है आपका यहाँ पे magsafe का जो कॉइल आता है ये है, और इसके अंदर ही आपको जो है मैग्नेट्स देखने को मिल जाएंगे। यहाँ पे जो है मैग्नेट्स काफी पावरफुल है। यहाँ पे अगर मैं ये वाला नॉन magsafe केस के साथ भी इसको अगर चिपकाने की कोशिश करूँ तो ये जो है चिपकता तो है, बट गाइज ये जो है यहाँ पे रहता नहीं है। बट अगर मैं जो है इसका केस को निकाल करके आपको बताऊं तो यहाँ पे जो है मैंने अब केस निकाल दिया। अगर आपको मैं अभी मैग्नेट्स का पावर दिखाना चाहूँ तो गाइज मैग्नेट जो है बहुत ही ज्यादा यहाँ पे जो है पावरफुल है। दो हज़ार रुपए के हिसाब से जो मैग्नेट्स दिए गए हैं वो काफी ज्यादा सही है। हालांकि दोस्तों अभी आप देख सकते हैं कुछ इस प्रकार से ये जो है ऐसे स्लिप कर जाता है, क्योंकि यहाँ पे जो ये नीचे का मैग्नेट दिया गया है जो कि यहाँ पे ये वाले पार्ट पे होना चाहिए था, बट गाइज यहाँ पे जो है ये डिजाइन तो दिया गया है बट यहाँ पे इसके अंदर मैग्नेट नहीं है, ये सिर्फ यहाँ पे डिजाइन है, यहाँ पे मैग्नेट नहीं है इसके अंदर। तो इसी कारण से यहाँ पे जो है ये कुछ इस प्रकार से स्लिप हो जाता है। जैसे कि अगर आप इसे लगाते हैं और फिर अगर ये थोड़ा सा हिल जाता है तो आप देख सकते हैं यहाँ से नीचे से जो है ये यहाँ पे स्लिप हो जाता है कुछ इस तरीके से। यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे आपको जो है दो पोर्ट देखने को मिलता है। एक है फुल साइज यूएसबी पोर्ट जिससे आप जो है फास्ट चार्ज कर सकते हैं ट्वेंटी what तक। साथ में जो है आपको यहाँ पे यूएसबी टाइप सी का पोर्ट देखने को मिलता है जिससे आप इस पावर बैंक को भी चार्ज कर सकते हैं, और इस टाइप सी पोर्ट से जो है आप अपने दूसरे फ़ोन्स को या फिर अपने आईफोन को ही जो है चार्ज कर सकते हैं। तो यहाँ पे जो है इनपुट और आउटपुट दोनों ही देखने को मिलता है टाइप सी वाले पोर्ट में, और हालांकि यहाँ पे जो मेन यूएसबी पोर्ट है उसमें आपको सिर्फ जो है आउटपुट ही देखने को मिलता है। यहाँ पे जो है आपको चार एलईडी इंडिकेटर्स देखने को मिलते हैं। यहाँ पे आपको जो है ये बटन दिया गया है, इसको टैप करते ही आपको जो है ये एलईडी इंडिकेटर्स यहाँ पे चालू होते हुए दिखेंगे। लास्ट वाला जो ग्रीन कलर का इंडिकेटर है ये आपको यहाँ पे इंडिकेट करता है कि इसका जो वायरलेस पैड है वो यहाँ पे एक्टिव हो गया है। तो यहाँ पे जो जो ग्रीन लाइट है ये यहाँ पे आपका पता करता है कि ये जो है आपका एक्टिवेट हो गया है आपका चार्जिंग पैड। तो गाइज अगर ये यहाँ पे नहीं जलता है तो आपका जो चार्जिंग पैड है वो यहाँ पे ऑफ है, तभी आप यहाँ पे जो है वायर्ड चार्जिंग यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पे जो है आपको ये चार एलईडीज देखने को मिलती है, जिससे आपको जो है बैटरी परसेंटेज मिलेगा देखने को। और साथ में यहाँ पे आपको इसी दो हज़ार रुपये के अंडर में जो है यहाँ पे किक स्टैंड भी दिया गया है इस पावर बैंक पे। जब भी आप इस किक स्टैंड को यूज़ करते हो तो आपको ऐसा लगता है कि हाँ भाई दो हज़ार रुपये यहाँ पे सही में वसूल हुए हैं, क्योंकि यहाँ पे ये जो किक स्टैंड वाला फीचर है यहाँ पे आपको बेल्किन के चार हज़ार रुपये के magsafe power bank पे भी नहीं मिलता और Apple के बारह हज़ार रुपये में भी नहीं मिलता। ये जो किक स्टैंड है आपको डायरेक्टली एंकर का एक जो पावर बैंक है जो आपको आठ हज़ार रुपये का मिलेगा उसमें आपको देखने को मिलता है। तो यहाँ पे आपको दो हज़ार रुपये में ambrane ने जो है ये भी दिया हुआ है। स्पेशली इस किक स्टैंड के लिए यहाँ पे जो है मैं ambrane की टीम को जो है thank you बोलना चाहूँगा, क्योंकि उन्होंने जो है बहुत ही बढ़िया तरीके से मार्केट को रिसर्च करके जो है इस प्रोडक्ट को बनाया है। यहाँ पे जो ये किक स्टैंड दिया गया है इससे पता चलता है कि यहाँ पे जो है इन्होंने कितने अच्छे तरीके से मार्केट को जो है समझा है। ओवरऑल जो है मुझे बिल्ड क्वालिटी और डिजाइन बहुत ज़्यादा बढ़िया लगी है। चार्जिंग स्पीड्स की कुछ बात कर लेते हैं। पावर बैंक लिया तो चार्ज तो करेंगे ही। तो यहाँ पे सबसे पहले जो इसका मेन यूएसबी पोर्ट है इससे जो है आप यहाँ पे 20 वॉट तक चार्ज कर सकते हैं वायर्ड तरीके से। वहीं पे दोस्तों इसकी जो यूएसबी टाइप सी पोर्ट से भी जो है आप यहाँ पे 20 वॉट तक चार्ज कर सकते हैं। वहीं पे अगर इसके चार्जिंग पैड की बात करूँ जिसके लिए आप इस पावर बैंक को बाय करोगे तो यहाँ पे ये जो चार्जिंग पैड है आपको 15 वॉट का यहाँ पे जो है फास्ट चार्जिंग देता है। हालांकि 15 वॉट को फास्ट चार्जिंग कहना थोड़ा सा कम होगा, बट यहाँ पे जो है Apple 15 what he support करता है। आईफोन जो है यहाँ पे 15 वॉट तक ही वायरलेस चार्जिंग सपोर्ट करता है। तो गाइज यहाँ पे जो है आपको 15 वॉट का फास्ट चार्जिंग देखने को मिल जाता है इसके यहाँ पे वायरलेस पैड पे। हालांकि दोस्तों यहाँ पे 15 वॉट चार्जिंग जो है वो काफ़ी स्लो लगता है, क्योंकि आज के ज़माने में यहाँ पे 100 वॉट तक का भी फास्ट चार्जिंग आ चुका है। तो यहाँ पे ये जो 15 वॉट है ये बहुत ही ज़्यादा स्लो लगता है। यहाँ पे ये जो है अपने आईफोन 12 मिनी को, जिसमें आपको 2200 mAh की बैटरी मिलती है, इसको जो है फुल चार्ज करने में इसको तीन घंटे का टाइम लग जाता है वायरलेसली 15 what के वायरलेस चार्जर से, जो कि magsafe है इसका, उससे इसको चार्ज करने के लिए तीन घंटे का टाइम लग जाता है आईफोन 12 मिनी को, जिसमें सबसे कम बैटरी आपको देखने को मिलता है 12 सीरीज़ में। वहीं पे जो है 13 सीरीज़ में भी जो है आपको इतना ही टाइम लगेगा इसको चार्ज करने में, फुल चार्ज करने में। तो ओवरऑल यहाँ पे आप देख सकते हैं वायरलेस चार्जिंग जो है 15 वॉट बहुत ही ज़्यादा स्लो रहता है। हालांकि अगर आप इसके वायर्ड चार्जिंग को यूज़ करते हो तो आपको जो है थोड़ा सा फास्ट यहाँ पे लगेगा, क्योंकि वायर्ड जो है थोड़ा सा फास्ट है, 20 वॉट तक का है। क्या ये दस हज़ार एम एच का पावर बैंक जो है आईफोन को एक बार भी चार्ज कर पाता है? क्योंकि यहाँ पे जो Apple का बारह हज़ार रुपये का पावर बैंक आता है वो आईफोन 12 मिनी को एक बार भी चार्ज नहीं कर पाता। साथ में यहाँ पे जो बेल्किन का आता है चार हज़ार रुपये का, जो आपको अमेजोन पे मिल जाता है, वो भी 12 मिनी को एक बार भी नहीं चार्ज कर पाता। तो गाइज यहाँ पे जो है जो एक्सपेंसिव पावर बैंक है, जो महंगे वाले जो आ रहे हैं, वो जो है एक बार भी चार्ज नहीं कर पा रहे। सबसे स्मॉलेस्ट बैटरी वाले आईफोन को। तो गाइज यहाँ पे क्या ये दस हज़ार एम एच वाला पावर बैंक इसे फुल चार्ज कर पाएगा या नहीं? तो गाइज यहाँ पे जो है डेफिनेटली आईफोन 12 मिनी को ये जो है दो बार चार्ज कर देता है फुल हंड्रेड परसेंट तक। तीसरे बार भी यहाँ पे जो है फोर्टी परसेंट फिफ्टी परसेंट तक ये चार्ज कर देता है और फिर ये जो है यहाँ पे ख़त्म हो जाता है। तो गाइस ये जो पावर बैंक है मुझे ऐसा लगता है कि यार दो हज़ार रुपये के अंडर में best value for money product रहेगा, क्योंकि यहाँ पे Apple का जो पावर बैंक है जो दस हज़ार रुपये का आता है वो यहाँ पे जो है एक बार भी चार्ज नहीं कर पाता ट्वेल्व मिनी को। तो गाइस यहाँ पे जो है दो हज़ार का ये जो पावर बैंक है डेफिनेटली वैल्यू फॉर मनी निकल करके ही आता है। इस एक्सपीरियंस के कारण से जो है यहाँ पे इसको थोड़ा सा माफ़ कर सकते हैं क्योंकि इसकी बिल्ड क्वालिटी उतनी अच्छी नहीं है। तो गाइज यहाँ पे जो है हल्का सा इसके चार्जिंग को देख करके इसको जो है हल्का सा माफ़ कर सकते हैं इसके बिल्ड क्वालिटी के साथ में। ओवरऑल जो है मेरा एक्सपीरियंस बहुत ज़्यादा बढ़िया रहा है। यहाँ पे जो है मेरा आईफोन दो बार चार्ज हो जाता है। अगर आईफोन 12 की बात करूँ तो ये आईफोन 12 को जो है एक बार डेफिनेटली फुल चार्ज कर देगा और दूसरी बार भी यहाँ पे जो है थर्टी फोर्टी परसेंट तक चार्ज कर देगा, क्योंकि आईफोन 12 में थोड़ा सा बड़ा बैटरी है। तो गाइस यहाँ पे जो है एक बार चार्ज कर पाएगा। सेम चीज़ यहाँ पे मैं कहना चाहूँगा थर्टीन और थर्टीन मिनी के साथ। थर्टीन मिनी को भी जो है ये आराम से दो बार चार्ज कर देगा, हालांकि यहाँ पे थर्टीन को जो है सिर्फ एक ही बार चार्ज कर पाएगा। तो गाइज यहाँ पे जो है काफ़ी बढ़िया पावर बैंक है, दो हज़ार रुपये के अंडर में दस हज़ार एम एच का दिया गया है। हालांकि दोस्तों आपको ट्रू दस हज़ार एम एच देखने को तो नहीं मिलता है, आ, मेरे हिसाब से यहाँ पे जो है छः हज़ार सात हज़ार एम एच समथिंग दिया हुआ है इसमें। तो गाइज काफ़ी सही रहता है। फिर भी यहाँ पे जो है Apple से और बेल्किन से ज़्यादा ही आपको क्वांटिटी मिलती है, क्योंकि Apple में करीबन यहाँ पे अठारह सौ या फिर दो हज़ार एम एच मिलता है और बेल्किन में भी आपको उतना ही कुछ दो हज़ार या फिर दो हज़ार पाँच सौ एम एच मिलता है। तो डेफिनेटली उन दोनों पावर बैंक से जो है ये थोड़ा सा ज़्यादा अच्छा निकल करके आता है। वहीं पे मैंने जो पिछला वाला अनबॉक्सिंग वीडियो डाला था उसमें जो है मैंने बताया था कि ये जो है यहाँ पे आपके वायरलेस एक्सेसरीज को चार्ज नहीं कर पाएगा वायरलेस तरीके से। हालांकि यहाँ पे जो है बाद में मैंने ट्राई करा अपने नथिंग ईयर वन को चार्ज करने की इसके वायरलेस पैड में, तो गाइस ये जो है यहाँ पे चार्ज कर पा रहा था। हालांकि यहाँ पे एक ट्विस्ट है, अगर आप जो है इसको ऑन करते हैं, अगर मैं आपको दिखाना चाहूँ तो यहाँ पे मैंने इसे ऑन कर लिया है, अभी तक चार्जिंग पैड ऑन नहीं हुआ है। ये देख सकते हैं ग्रीन कलर का लाइट जल चुका है। अब जो है चार्जिंग पैड ऑन हो गया है। अब गाइज यहाँ पे ट्विस्ट ये है कि यहाँ पे जो है इसको थोड़ा सा ऊपर की तरफ रखना पड़ेगा, यहाँ पे ये जो रिंग है इसके ऊपर की तरफ रखना पड़ेगा, तब जाकर के ये जो है यहाँ पे चार्ज होगा। ये आप देख सकते हैं यहाँ पे जो है चार्ज होना शुरू हो गया है। अगर मैं आपको पास से दिखाना चाहूँ यहाँ पे देख सकते हैं रेड कलर का जो एलईडी इंडिकेटर है वो यहाँ पे स्टार्ट हो चुका है। तो यहाँ पे जो है डेफिनेटली ये जो है आपकी एक्सेसरीज को चार्ज कर सकता है, Apple के ईयरपॉड्स को भी ये यहाँ पे चार्ज कर देता है। तो ओवरऑल जो है यहाँ पे ये पावर बैंक काफ़ी बढ़िया निकल करके आता है। दो हज़ार रुपये के अंडर में दस हज़ार एम एच का पावर बैंक Ambrane ने जो है बहुत ही तगड़ा यहाँ पे ये चीज़ निकाला है। ये जो पावर बैंक यहाँ पे बहुत सारे लोगों को नहीं पता है, तो मैं चाहता हूँ कि यार यहाँ पे जो है ये वाले पावर बैंक को बहुत ही सारे लोग जाने और यहाँ पे जो है अपना पैसा बचाए Apple का या फिर बेल्किन का बाई करने से, क्योंकि ये जो है डेफिनेटली ज़्यादा अच्छा प्रोडक्ट है एज़ कंपेयर टू Apple और बेल्किन। हालांकि Apple वाले में आपको थोड़ा सा ज़्यादा अच्छी बिल्ड क्वालिटी, थोड़ा सा प्रीमियमनेस, थोड़ा सा वो Apple का जो है फील देखने को मिलता है। और साथ में Apple वाले पावर बैंक में जो है आपको इस विजिट के अंदर जो है वो एनिमेशन भी देखने को मिलेगा। हालांकि इस वाले पावर बैंक में वो चीज़ नहीं मिलती है, तो यहाँ पे आपको इंडिकेटर से देखना पड़ता है कि कितना बैटरी बचा हुआ है। बट यहाँ पे आपको इस पावर बैंक में तभी भी जो है ये एनिमेशन तो देखने को मिलता ही है, जो कि काफ़ी ज़्यादा बढ़िया लगता है देखने में। हालांकि वो नीचे वाला इंडिकेटर जो कि आपको मैंने बताया वो आपको नहीं मिलेगा, बट ये वाला एनिमेशन डेफिनेटली आपको मिलता है इस पावर बैंक में। तो ओवरऑल यहाँ पे ये जो पावर बैंक है मुझे काफ़ी ज़्यादा सही लगा है। मुझे ऐसा लगता है कि यार दो हज़ार रुपये के अंडर में काफ़ी वैल्यू फॉर मनी है यहाँ पे। ओवरऑल इतना था इस रिव्यू वीडियो में। अगर आपको अभी भी कुछ डाउट है तो आप नीचे कमेंट सेक्शन में लिख करके बता सकते हैं, तो मैं जो है आपका कमेंट का यहाँ पे रिप्लाई कर दूंगा। इतना था इस वीडियो में। आपका इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको ये रिव्यू अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक बटन को दबा दीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ऐसे रिव्यूज़ देखने के लिए। तब तक के लिए दोस्तों जय हिंद, वंदे मातरम और आपका दिन शुभ रहे।